दोस्तो प्रदीवीरे एकाइडमी चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं दोस्तो सिंप्लेक्स मैथट मैं यहाँ पर आपको बताऊंगा कि इसके सम्स को कैसे सॉल करना है कैसे क्या करना है हर इक चीज़ यहाँ पर बताऊंगा थोड़ा सा यह लंबा लेक्चर होने वाला है बट अगर आपने इस लेक्चर को बहुत अच्छे से ध्यान से सुना तो मैं आपको यह गैरेंटी दे मैं आपको कोई प्रोसीजर नहीं लिखा के देने वालों सबसे पहले आपको यह पता होना च्छी कि इसके अंदर एक टर्म आएगा स्लैक वैरियोबल का अब देखो हमारे पास जीतने इक्वेशन्स होंगे उतने हम स्लैक वैरिवल्स लेंगे फॉर एक्जांपल यह मेरा क अब आपको पहला पार्ट आपको बहुत अच्छे से दोस्तों श्मारे लिख रहे हो तो मैं अपने इस एक्वेशन्स को अगर मुझे अच्छे से लिखना तो मैं कैसे लिखूंगा आप देखो यहां पर यहां पर आएगा तो माइनस फॉर्म में हो जाएगा 3x1 फिर यह आपको पहला वाला पार्ट आपको बहुत अच्छे से दोस्तो समझ में आ गया होगा फॉर्स पार्ट बहुत ही अच्छे से बहुत ही सिस्टमेटिक तरीके से आपकी दीमाग पे बैठ गया होगा अब दोस्तों मैं चल रहा हूं next part की और हाँ अब देखो यहाँ पे कुछ equations आपको दिखाई दे रहे हैं तो इसे एगर मुझे किस तरह से लिखना होगा तो देखो मैं यहाँ पे लिखूंगा x1 चलो color दूसरा ले ले रहा हूं यहाँ पे मैं देखो क्या लिख रहा हूं x1 यहाँ पे क्या है 2x2 और यहाँ पे क्या है दोस्तों x3 अब मैंने यहाँ पे यह लिखा अब दोस्तों यह first वाला equation है इसलिए यहाँ पे slack variable कौन सा आएगा दोस्तों s1 और यहाँ पे s1 पूरा का पूरा ऐसे लिखेंगे और जो बचा हुआ है दोस्तों second वाले equation का और third वाले equation का भी मैं लिखूंगा पर उसके साथ मैं 0 लूँगा और equal to जो value दिया है उसको equal to अब लिख सकता हो अगर मैंने slack variable add किया तो अब same अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यह क्या होगा दोस्तों 3 x1 yes इसमें x2 missing है तो मैं 0 x2 लिखूंगा और यहाँ पे क्याएगा दोस्तों x3 में क्याएगा 2 x3 अगर मैं यहाँ पे slack variables लूँगा तो यहाँ पे देखो यहाँ पे मैं यह second equation है तो मैं यहाँ पे s2 add करूँगा फिर s1 missing है तो यहाँ पे क्याएगा 0 s1 और s3 भी missing है तो 0 s3 और equal to यहाँ पे क्या होगा दोस्तों 4 60 बहुत ही आसानी से बहुत ही अच्छे तरीके से आप लिख सकते हो अब देखो next equation है तो यहाँ पे क्याएगा दोस्तों x1 यहाँ पे क्याएगा दोस्तों 4 x2 यहाँ पे अगर आप देखोगे तो x3 missing है तो हम क्या करेंगी 0 x3 आप देखो यह तीसरा equation है इसलिए यहाँ पे पार्ट बनाया अब यह होने के बाद दोस्तों अब यहाँ पर जैसे आप टेबल फ्रेम करोगे तो की कॉलम लेना है की कॉलम कैसे सिलेक करते है मैं आपको सीखाऊंगा आपको क्या करना है दोस्तों जैड की अंदर आपको छेक करना है कि कौन सा ऐसा वैलू है जो highest negative value है त जैसे आप key column select कर लोगे तो उसके बाद हम ratio find out करते हैं, ratio से हम key row हम find out करेंगे, जो maximum, यहाँ पर क्या रहेगा दोस्तों, यहाँ पर maximum negative value लेते हैं, यहाँ पर हम उल्टा लेंगे, यहाँ पर हम क्या लेंगे, minimum positive value लेंगे, तो इसलिए में बोला कि अभी भूत confusion हो जाएगा, आप पूरा का पूरा मेरा lecture ध्यान से आगे देखना, जब मैं sum solve कर रहा हूँ, तो आपको खुद समझ में आगा, बस यह concept पर याद रखो, सबसे बहले की column लेंगे, फिर की रो लेंगे, फिर हम की element consider करेंगे, यह तीन चीज आपको पता होना चीए, अब चलते हैं दोस्तो देखो, यह हमने पूरा का पूरा पार्ट लिखा, देखो, simplex method के sum को solve करने के लिए, इस तरह का आपको एक table frame करना होगा, जैसे यहाँ पर मैंने लिखा basic variables, basic variables में हम सबसे बहले क्या लेंगे, दोस्तो, z, फिर क्या आएगा, s1, फिर क्या आएगा, s2, और फिर क्या यहाँ पर पहला condition maximize देखना है, yes maximize दिया है, और यहाँ पर जितने भी values RHS में हो positive होना चाहिए, तो आप simplex method के sum को direct solve कर सकता, otherwise यहाँ पर minimize लिखा है, तो आपको यहाँ पर minus से multiply करके इसको आपको क्या करना है, maximize करना है, चलो उस तरह का अगर कोई sum आए तो मैं आपको बता होंगा, अब चलते हैं दोस्तों one by one चीज़ों को start करते हैं, yes z, z से related यहाँ से, अब मुझे बार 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 मुझे पीछे देखना होगा, तो मैं क्या कर रहा हूँ, इस वाले पार्ट का मैं क्या कर रहा हूँ, फोटो ले ले रहा हूँ, जिससे मैं जल्दी से वहाँ पर लिख सकता हूँ, अब देखो दोस्तों मैंने यहां से फोटो ले लिया, तो अब मैं क्या कर रहा हूँ, इसी को past मैं पीछे लिख दे रहा हूँ, यह टेबल फॉर्म में तो बार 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 पीछे देखना होगा, अब यहाँ पर आप देखोगे, उसमें पीछे के side में तो x1 के आगे क्या था? माइनस 3, फिर माइनस 2, फिर क्या था, दोस्तो माइनस 5, फिर यहां पर आप गर आप देखो गे तो यह भी 0, यह भी 0, यह भी 0 और उसका RHS का value भी 0 था, अगर आप यहांपे x1 में देखोगे, तो यह 1 है, यह 2 है, यह 1 है, और उसके दाद s1, ब कितना है दोस्तों फोर सिर यहां पर यह वन है यह पूरा वालूस लिख दिया लिखने के बाद एक बार पूरा पूरा चेक कर लेना हम भी एक बार चेक कर लिखें पर्फेक्ट अगर नहीं तो फिर से पूरा का पूरा लिकना होगा माइस-2 बाय सब्सक्राइब दोस्तों आपको आप क्या करना चाहिए मेरे हिसाफ से अब यहां पर यहां पर यह पूरा का पूरा वैलुज लिखने चाहिए के बार आपको सब्सक्राइब करना की कॉलम कैसे डिसाइड करेंगे तो दोस्तों मैं यहां पर बॉक्स पहले सबसे डिसाइड कर दे रहा हूं डेकॉट की कॉलम देखो जैड के अंदर आपको चेक करना है कि जैड के अंदर सबसे ज्यादा maximum value कुन सी है देखो maximum values negative form में हां यह याद रखना negative form में तो और इसमें सबसे बड़ा वाला negative कुन सा है दोस्तों यह बड़ा वाला याद रखना बड़ा वाला wrong नहीं होना चाहिए तो यह है तो मतलब यह जो है दोस्तों यह अपना क्या है दोस्तों की कॉलम तो यह याद रखना यह अपना क्या हो गया दोस्तों की कॉलम अब की कॉलम का कॉंसेट आपके दीबाग पर बहुत अच्छे से मैंने बिठा दिया है और जरूर वीडियो अच्छा लग रहा होगा तो यार नीचे कॉमेंट करना वीडियो को लाइक कर देना और लोगों तक शेयर करते रहना अगर आप फ्री में मैं देखो आपको इतना अच्छा कंटेंट प्रोवाइड कर रहा तो प्लीज इस कंटेंट की आपको रिस्पेक्ट करनी चाहिए और जरूर लास्ट टाइम पर भी अगर आप एक्जाम के पहले देख रहे होगा तो बहुत अच्छा कॉंफिडेंस आपके अंदर डेवलोप कर रहा होगा अब दोस्तों यह होने के बाद अब नेक्स हम क्या करते बता है यहां पर जो भी वैलूस है उससे हम इसको डिवाइड करते है जैसे बिट जीरो से अगर मैं माइनस 5 को डिवाइड करूँगा तो यहां पर संतिंग माइनस में यहां तो जीरो ही एंसर आएगा तो यहां पर आपको minus में और infinity में आपको answers नहीं लिखना है या तो 0 में भी नहीं तो यहाँ पर इसले मैं नहीं लिखूंगा यहाँ पर देखो मैं 430 को अगर 1 से divide करूँ तो यहाँ पर कितना है दोस्तो 430 460 को अगर मैं 2 से divide करूँगा तो 230 आएगा फिर मैं divide करके देख ले रहाँ कि wrong नहीं होना चाहिए अब देखो मैं यहाँ पर 460 डिवाइड बाइड बाइगर मैं 2 करता हूँ तो यहाँ पर कितना आएगा दोस्तो 230 अब यहाँ पर करेंगे यहाँ पर क्या करते हैं तो most negative values यहाँ पर आपको लिष्ट पॉजिटी वैल्यू देखना है लिष्ट मतलब सबसे चोटा तो सबसे चोटा पॉजिटी वैल्यू दोस्तों यहां से हमी क्या करना है अब यहां से हमारा रखना कैसे वैल्यूस को सॉल्ल करना पूरा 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 आपको बता रहा हुए इसकी अगर आप देखो कि एक ऐसा यहां पर यह दोनों कालम में भी आ रहा है की आले गल पोलते हैं इसको आप सब Western कर गारे टोढ़ फिर मैं आप ट्राइब करूंगा एकना दो swift डीखना चाहिए यहाँ पर बॉक्स में और रेडी कर दू कलर वाइट ही ले ले रहा हूं यहां पर यह फॉर्स बाक्स यहां पर दो बाक्से और चाहिए इसी के अंदर मैं बना दे रहा हूं और जितना साफ सुतरा जितना अच्छा लिक होगे तो सॉल करते टाइप उतनी गलतिया नहीं होगी नहीं तो बहुत सारे लोग इसको ऐसी रैंडम दी सॉल करते हैं जिसमें गलती होने के चांसे बहुत जादा रहते हैं अब देखो मैंने पूरे के पूरे बॉक्स बना है मेरा लास्ट रोल बॉक्स थोड़ा सा छोटा है वही दिखकत नहीं है दोस्तों अब देखो यहां पर आपको क्या करना है सबसे पहले यह देखो यह 0 हो गया अब दूसरा step के आएगा दोस्तों 1 का यह जैड दोस्तों ऐसी आएगा जैड अब यहां पर दोस्तों यह आपको दिख रहा है यह जो की रहे है दोस्तों किससे हो जाएगा की कॉलम से तो यहां पर यह चेंज हो जाएगा मैं सेंग लिख रहा हूँ S1 same लिख रहा हूँ पर यह S2 key row था तो यह change हो जाएगा key column से तो यहाँ पे कहाएगा और यह S3 same होगा तो आप please समझनी कोसिस करना कि यह दोनों same होगे यहाँ पे जो भी key row होगा वो key column से change होगा अगर समझो यह key row 1 S1 होता तो S1 यहाँ पे change हो जाता तो यहाँ पे इसलिए S1 और S3 ऐसे ही है और S2 बस change हुआ है तो S2 किससे change हो गया है S2 से अब दोस्तों एक और चीज आपको बता दू कि जहाँ पे भी आपको key element दिखाई दे रहे है अब यहाँ तक है पूरा का पूरा पार्ट होने के बाद अब आपको क्या करना प्लीज। ध्यान से समझ निक कोसिस करना एक यह यह कोने के बाद अब आपको क्या करना दोस्तों तो यह जो आपका की element है यह को की roll कॉलम दिखाई दे रहा है समस्क्त' आपको this आपको जीयड है और इस कतरह वाले वैलीस को आपको फोर जो बहुत अच्छे से द्यान दे रहा होगा उसको सब चीजे समझ में आ रही होगी जो बीच-बीच में उठके जा रहा होगा उसको प्रॉब्लम हो सकता है देखो हमने सभी वैल उसको कापी कर लिया क्योंकि यह अल्रेडी जीरो था यह सर यह दो जीरो नहीं यह सम कर स होगा मनलब कुन से आलेगा इसका जहां पर हमारा की ऐलमेंट होगा और की ऐलमेंट हमने क्या कर दीजा रहे थे इसको यह माइनस भान है तो इसका ज़स्ट ऑपोजिट क्या गया दोस्तों फ्लस पाइर यहां पे पर वाइनगी इस फॉर्पले से आप आर वन के सभी वैल्यूस को आप चेंज कर सकते हो, अब देखो मैं R1 के वैल्यूस को चेंज करने जा रहा हूँ, R1, अब R1 का वैल्यू आप यहां से देखोगे, पर R3 का वैल्यू आपको यहां से देखना है, यह गलती मत करना, स्टाराए तो आ है बहुत मेनस से बता रहू अब दोस्तों यहाँ पर आपको सेम यह पूरा का पूरा रवन इस फॉर्मुरे में इस होगा दोस्तों और टूसरों कितना है माइनस टू है एक गलती पुरा पुरा sum wrong कर देगी, minus two है plus, यहां पे कहएगा five R3 का value यहां से लेना है दोस्तो R3 इस समय क्या है, यहां पे zero है, यहां पे कहएगा दोस्तो minus two अब देखो, मैं यहां पे अगर ध्यान दू तो R1 कहा है, दोस्तो, minus five plus five R3 कहा है, दोस्तो, one तो अगर मैं देखू तो यहां पे 0 आ गया अब देखो दोस्तो यहां पे अगर आप ध्यान से देखोंगे R1 क्या है 0 है 5 है R3 क्या है दोस्तो R3 0 है तो finally यहां पे भी 0 आया और अगर आप देखोंगे आरंवन किया है जीरो है encanta अगर देखे तो फाई वाइ टू आएगा है अगर गागए मैं आरवर्वन की बात करो बात करो इस बातर प्रसफाए अगर मैं देखू तो किया है यहाँ फाइनए जीरो आरवन किया है दोस्तो जीरो है प्लस फाइन यहाँ पे 1150 है अगे आज़ाई तो यह पूरा पूरा वैल्यू सॉल कर दी अब दोस्तो यह फॉर्मले से अपने यह वैल्यू निकाला आख रुफ कर सकते हो अब देखो दोस था ये वाला तो मैंने उसको डेरेक्ट लिख दिया है यह वन था तो इसको कुछ नहीं करना है यह दोनों को आपको जीरो करना है यह यहां पर जिसको आपको 0 करना है वहाँ पे कुन सा value 1 1 का just opposite क्याएगा minus 1 तो minus 1 नहीं भी लिखोगे तो भी चलेगा तो आप direct ऐसे भी लिख सकते हो R2 minus R3 अब देखो दोस्तो R2 minus R3 R2 कितना है 1 है 1 minus R3 का value यहाँ से देखना है यह वाला मतलेना R3 का value क्याएगा दोस्तो 3 by 2 3 by 2 तो यहाँ पे कहाएगा दोस्तो minus 1 by 2 अब यहाँ पे गर मैं देखो तो R2 का value क्या है दोस्तो 2 है minus R3 कितना है 0 है तो यह 2 यहाँ पे देखोंगा 1 है और यह भी 1 है तो यह 0 और यहाँ पे 1 है और यहाँ पे 0 है तो 1 minus 0 1 यहाँ पे 0 है यहां पे फिस हाफ है 1-5-1 यहां पे 0 है यहां पे 0-0 है यहां पे 430 है माइनस रत्री का वैलु कितना है दोस्तों 230 तो मुझे लग रहा है यहां पे 200 अब दोस्तों देखो यह पूरा का पूरा हमने पाट सॉल कर दिया अफ सेम प्रोसीजर हम फिर से रिपीट करेंगे प्रोसीजर फिर से रिपीट करना ही कि नहीं करना यह डिपेंड किसके उपर करता है यह डिपेंड करता है दोस्तों कि आपका जो वैल्यू है जैड का वो नेगेटिव तो नहीं आ गया कहीं पर येस आ गया मतलब प्रोसीजर तो यही हो गया आपका हाइस नेगेटीव वैल्यू अब यह वैल्यू आपका नेगेटीव हो गया तो आपको आपको क्या करना है दोस्तों यहां पर देखो आपको रेश्टू निकालना है तो 1150 से अगर मैं माइनस टू को डिवाइड करूं माइनस में एंसर लिखते नहीं इसले उसको नहीं solve करूंगा 200 से अगर मैं 2 को डिवाइड करूं तो एंसर कितना आएगा दोस्तों 100 यहां पर मैं 230 को डिवाइड करूं किस से 0 से तो इंफिनिटी एंसर आएगा जिसको हम नहीं लिखेंगे और 420 को अगर मैं 4 से डिवाइड करूं तो देखो 420 तो 105 अब अगर आप द्यान से अच्छे से देखोगे तो यहां पर आपको एक चेंजिस दिखाई दे रहा होगा दोस्तों दोनों में आपको क्या करना है कुन सा positive value minimum है याद रखना minimum आपको देखना है तो minimum यह है तो मतलब यह अपना क्या हो जाएगा दोस्तों यह अपना क की रो हो जाएगा अब की रो होने के बाद आपको पता है यार यहां पर आपका की अलिमेंट कुन सा है दोस्तों जो दोनों में आ रहा है तो यह अपना की अलिमेंट इस टार बाक किया फिर वही सेम प्रोसीजर कुछ चेंजिस नहीं दोस्तों अब मैं चाहता होगी इसको थोड़ा सा मैं उपर लेनी कोसिस कर रहा हूं अब मैं अगर इसको उपर लेनी कोसिस करूंगा मैं क्या करता हो पता है यह एसी रखता हूं कि यह पूरे पार्ट को मैं कॉपी कर लेता हो नेक्स पेस पे तो मेरे लिए अच्छा रहेगा यह क्या करूं यह आपके आज तो बूक रहेगा वहां से आप कर सकते हो टेबल एस्ट्रा कर लेते हैं अगर फिर से मुझे जब तक यह सॉल नहीं होगा तब तक सॉल करते जाना है तो यहां पर यहां पर यहां पर हमने खुड़न चार वाक्सेस रेडी कर दी है अब यहां पर मुझे रेडी करना होगा एक वाक्स यहां पर दो वाक्सेस यहां पर तीन वाक्सेस यहां पर चार और यहां पर लास्ट अब देखो यहां पर यह पूरा का पूरा पार्ट होने के बाद आपको पता है कि यहां पर यह सेगेंड इटरेशन आएगा यह जैड होता है अब चेंजेस क्या होगा थोड़ा से ध्यान से समझ के रखना है यह इसा लग रहा है कि यहां पर एक बार हम चेक कर ले रहे हैं यहां पर कौन सा वैल्यू एक तो दोस्तों वह एक्स तू से चेंज यहां पर एक बर चेंज आए यहां पर हमने यहां पर एस थ्री आएगा दोस्तों एक सेगें ना यहां पर एस थ्री आएगा एक स्थ्री और 2 तो यहां पर अब देखो यहां पर मैंने लिखते राएंब गलती यहां पर गलती से X2 आएगा तो यहां पर देखो मैं change करके यहां पर क्या लिख रहा हूँ अब यहां पर देखो वैल्यूस कैसे मैं पड़ा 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 चीजों को change कर रहा हूँ प्लीज ध्यान से अच्छे तर समझने की ज़रुवत है हाँ अब यहां पर आप देखोगे तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा सबसे पहले मैं क्या करूँगा यह जो हमारा वैल्यूस है उसको हम change करते हैं सभी को अगर मैं 2 से डिवाइड करूँगा तो यहां पर मुझे लग रहा है यह है न तो यह क्या आएगा माइनस 1 बाइ 4 यह 2 से करेंगे तो माइनस 1 बाइ 4 यह भी जीरो और यह 2 से डिवाइड करेंगे तो यह कितना आएगा दुस्तों hundred तो इसके वैल्यू को आप copy कर लेते हो जीरो और यह दोस्तों कहाई गाई गड़ी है अब आपको यह दो वैल्यू आपको निकालने होंगे आपको फॉर्मला बनाना बहुत सिंपल है आप इदे फॉर्स प्रोय तो तो यह first row है, तो देखो आपको changes कहाँ पे लेकर आना है, please समझने ही कोसिस करो, first row को अपने को 0 लाना है, तो मैं यहाँ पे लिख दे रहा हू, formula r1 को 0 लाना है, मैं हमेज सा इसका respect का help लोंगा, मतलब इसका, तो यह second row में है, second row का help लोंगा, और जिसको 0 लाना है, वहाँ पे value यहाँ से आपको देखना है, तो कितना है, दोस्तो, minus 1 by 4, तो finally अगर मैं देखऊं तो यहाँ पर answer कीतना रहा है, गदूस्तो 4, अब दीखो मैं अगर ध्यान से देखने इद कोशिस करूँ, तो यहाँ पे r1 का value कितना है, दोस्तो, the value of r1, r1 का value कितना है, minus 2, और r2 का value कि यहां से मैं देखना है वन है यहां पर कितना आएगा दोस्तो जीरो और रटू का वैल्यू भी क्या है दोस्तो जीरो है तो यहां पर जीरो आएगा आरवन जीरो है आरटू का वैल्यू कितना है दोस्तो वन बाइटू है यहां पर वन आएगा आरवन कितना है दोस्तो यंदेर अंगे तना गшतना दोस्तों острू दूलन्क प्लस्टा टूल्क दीटा दोस्तौ और जिटाएगा आप पुरा अपको निकाल दिया अब आपको S3 के लिए आपको फॉर्बला के आएगा दोस्तो वह आपको बनाने आना चाहिए अब देखो आपको पता यहां पने डारिक जीरो आ जाएगा तो उसको सॉल नहीं करना बाकी सॉल करना अगर मैं यह सॉल करने जा रहो तो यहां पर आर्फॉर का वै हो तो यहां पर उसको सघ्य हूं गड़वर कर सकते हैं थोब इस लें द्यान देखना नहीं कितने है ?-4, रटू कितने है ?-4, यहां पर एक है दियान दू तो पर इंगे होगा, यह पर्फेक्ट है, यह जीरो पर्फेक्ट है, यहां पर अगर आप देखो ुक्तius के आर 1 पर गा गिटना है kitten एक जीरो है मैनेस फोर है वेल्ες गिटना है दोस्तों यह तो वन वियू है है यह कितना है दोस्तों यह उनेश गोई वैली। तो यहाँ पर गाएगा दोस्तो 1 R2 कितना है दोस्तो अगर आप देखोगे R4 कितना है दोस्तो 1 है माइनस 4 और R2 का वैलु कितना है दोस्तो 0 है तो यहाँ पर 1 अब दोस्तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो R4 कितना है 420 माइनस 4 और आर्टू कितना है दोस्तों हंड्रेट यहां पर ट्वेंटी एंसर है अब दोस्तों देखो यह फॉर्बला में हटा दे रहा हूं अब अगर आप द्यान से अच्छे से देखने ही कोसिस करोगे तो यहां पर एक चेंजस आपको दिखना होगा बहुत ही अच्छे से आपको अब निकालने कोसिस करते हो तो आप निकाल सक्ते हो पर मेरा सॉदिस नहीं कि आप देखो गेंडर तो कोई बहूं फिर्ग ओर और X3 का और Z max का तो Z max का value तो दोस्तो ये आएगा देखो Z के सीधे पर आना तो ये जो value है 1, 3, 5, 0 X1 अगर आप द्यान से देखोगे तो इसके अंदर X1 नहीं है तो X1 नहीं है तो 0 लोगे X2 कितना है दोस्तों अगर आप द्यान से देखोगे तो X2 के सीधे में आओगे तो कितना है दोस्तो 100 है और X3 के सीधे में आओगे तो दोस्तो कितना है 230 तो यह आपका solution है उमीद कर रहा हूँ कि पूरा का पूरा पार्ट आपको बहुत ही अच्छे समझ में आओगा वीडियो को देखने के लिए दिल से ठाइक्स ठाइक्यू सो मजब दोस्तो मिलते हैं next lecture में बहुत ही वीदियो बनाए आप कोई भी समझ आप solve करो आप solve कर लगे मिलते हैं next lecture में जैहिन दोस्तो